हेलो गाइस welcome back तो गाइस इस सेशन के अंदर हम बात करने वाले हैं DRDO वैकेंसीज के बारे में। तो गाइस जो टोटल वैकेंसी आई है DRDO में 181 है। खाली फिजिक्स की नहीं है गाइस, ये सारे सब्जेक्ट्स की मिलाकर के 181 वैकेंसीज आई है total for the scientist B post. तो इन्हीं के बारे में गाइस अभी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, राइट। तो गाइस अगर मैं यहाँ पर पहले बात करता हूँ एज लिमिट की, क्योंकि ऐसे को काफी सारी चीजें हैं देखने के लिए, तो एक एक चीज को यहाँ पर वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले गाइस हम यहाँ पर बात करते हैं एज लिमिट की। तो गाइस जनरल कैटेगरी के लिए या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए जो एज लिमिट है वो 35 ईयर्स रहने वाली है। ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए एज लिमिट 38 ईयर्स होगी, एस सी एस टी के लिए 40 ईयर्स। तो ये था गाइस एज लिमिट के बारे में सबसे पहला पॉइंट। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की कि आपका लास्ट डेट कब है फॉर्म फिल करने की, तो गाइस वो है 31 अगस्त। तो गाइस इन फॉर्म को आप 31 अगस्त तक फिल कर सकते हो। तो गाइस अगर आप बात की जाए कि कौन कौन से सब्जेक्ट के लिए वैकेंसी आ रखी है, तो गाइस ये बीटेक के लिए तो यार हर एक टाइप की आ रखी है। आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के लिए आ रखी है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए आ रखी है 44 सीट्स, DRDO के अंदर, एडीए के अंदर 2 है, डीएसटी के अंदर 2 है, सीएमई के अंदर 2 है। तो डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं गाइस जहां पर आपके लिए आ रखी है। अब फिजिक्स की गाइस मेजोरिटी ऑडियंस है यहाँ पर, तो गाइस आपके लिए यहाँ पर जो सीट्स हैं वो 10 आ रखी हैं DRDO के अंदर ही, ठीक है। DRDO के अंदर आपके लिए 10 सीट्स यहाँ पर आ रखी हैं, जिसके अंदर गाइस जनरल की सीट्स आपके यहाँ पर 5 रहेंगी। सेकंड ये ईडब्ल्यूएस मिलेगा। तो सेकंड गाइस ये जो आपका ईडब्ल्यूएस है, ईडब्ल्यूएस के अंदर गाइस आपके यहाँ पर जो सीट्स हैं वो आ रखी है 1, आपकी ओबीसी के लिए 3 सीट्स हैं, एससी के लिए यहाँ पर 1 सीट है एंड एसटी के लिए यहाँ पर एक भी सीट नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल सीट यहाँ पर कितनी है आपके लिए यहाँ पर 10 है, 5 general, 1 EWS, 3 OBC and 1 SC category के लिए, ठीक है। तो ये गाइस आपका यहाँ पर नंबर ऑफ सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन है। तो गाइस ये तो बात की मैंने यहाँ पर नंबर ऑफ सीट्स की। अब गाइस अगर मैं ऐसी बात करूं कि एलिजिबल कौन कौन है इसके लिए, तो गाइस अगर आपके पास मास्टर डिग्री है इन साइंस, यानी कि आपने M.Sc कर ली है, तो उस केस में आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हो। और साथ में आपका गेट भी क्वालिफाई होना चाहिए फिजिक्स वाला, पीएच जो होता है कोड, राइट। तो आपका फिजिक्स गेट क्रैक होना चाहिए। और आपकी जो डिग्री है, कौन सी डिग्री की गाइस यहाँ पर बात की जा रही है, जो आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन के अंदर कंसिडर की जाएगी। जो आप पूछते हो ना कि भाई हम M.Sc Physics इलेक्ट्रॉनिक्स कर लें क्या, ठीक है, या बीएससी फिजिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स कर लें क्या, मतलब एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट ले लें या फिर अप्लाइड फिजिक्स ले लें, तो क्या डिफरेंस है। तो गाइस यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट डिग्रीज हैं। तो अगर आपके पास फिजिक्स है, आपके पास फिजिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स है, आपके पास अप्लाइड फिजिक्स है, आपके पास सॉलिड स्टेट फिजिक्स है, कंप्यूटेशनल फिजिक्स है, इंजीनियरिंग फिजिक्स है, फिजिक्स एंड इलेक्ट्रॉनिक्स है, basic sciences with specialisation in physics है, मतलब आपके पास बेसिकली यार कोई भी फिजिक्स की डिग्री होगी, अगर वो आपके पास डिग्रीज हैं, ठीक है, तो आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हो। साथ में आपका गेट क्वालिफाई होना चाहिए और आपके साथ में यहाँ पर फर्स्ट क्लास मास्टर डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। तो ये आपकी यहाँ पर रिक्वायरमेंट है फिजिक्स के लिए। एंड गाइस ऐसे ही Chemistry की अगर आप स्टूडेंट्स हो तो गाइस आपके यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ सीट्स कितनी है, 5 है। एंड ये सारे वो सब्जेक्ट्स हैं जो आपके होने चाहिए, ठीक है। Chemistry, organic chemistry, inorganic chemistry, analytic chemistry, physical chemistry, तो इस तरह के आपके यहाँ पर सब्जेक्ट्स होने चाहिए, ठीक है। तो I hope कि गाइस यहाँ पर ये वाली जो चीज है आपको सभी को समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत की बात यहाँ पर नहीं होगी, ओके।
अब गाइस अगर मैं बात करूं ऐसी मैथमेटिक्स के लिए गाइस वैकेंसी आ रखी है, मैथमेटिक्स की सीट्स और कम है यहाँ पर, सिर्फ दो सीट्स है मैथमेटिक्स के लिए, ठीक है। तो गाइस ये थी यहाँ पर सारे नंबर ऑफ सीट्स के बारे में, राइट। एंड गाइस जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज मैं यहाँ पर डिस्कस करना चाहूंगा वो है सिलेक्शन क्राइटेरिया, क्योंकि गाइस देखो ऐसे एग्जाम्स के अंदर ना आपका सिलेक्शन क्राइटेरिया बड़ा मैटर करता है। तो एक बार यहाँ पर सिलेक्शन क्राइटेरिया को ठीक से समझ लो कि अपने पास यहाँ पर इन्होंने साफ साफ लिख रखा है कि आपकी जो 80% वेटेज है वो आपकी गेट स्कोर के रहने वाली है एंड 20% आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा। यानी कि आपका यहाँ पर इंटरव्यू तो अच्छा जाना ही चाहिए, साथ में आपका यहाँ पर गेट स्कोर भी बहुत मैटर करेगा, क्योंकि 80% ऑफ द स्कोर जो है वो आपका गेट स्कोर से आने वाला है, ठीक है, राइट। तो गेट स्कोर आपको होना चाहिए, साथ में पर्सनल इंटरव्यू भी अच्छा जाना चाहिए। अब तुम कहोगे पर्सनल इंटरव्यू क्यों अच्छा जाना चाहिए, तो 20% ही लिखा है तो। तो गाइस देखो यहाँ पर एक पॉइंट साफ साफ भी लिख रखा है इन्होंने कि only those candidate securing minimum qualifying marks of 70% for the unreserved category and 60% for EWS, OBC, SC, ST category. तो इतना तो गाइस आपका होना ही चाहिए इन द पर्सनल इंटरव्यू। तो अगर आप जनरल कैंडिडेट हो तो 70% और अगर कोई दूसरी कैटेगरी है ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एससी, तो उस केस में आपका मिनिमम 60% आपका इंटरव्यू में होना ही चाहिए। उसके बाद फिर आपका गेट स्कोर देखा जाएगा। तो अगर आपने इंटरव्यू में इतना स्कोर नहीं किया तो आपके गेट में चाहे ए I R one आ रखी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, इतना आपको लेके आना पड़ेगा पहले, ठीक है। तो यहाँ पर साफ साफ एक कंडीशन लिख रखी है, तो गेट स्कोर तो अच्छा होना ही चाहिए, पहले आप उससे एलिजिबल होगे एग्जाम इंटरव्यू में बैठने के लिए, फिर आपका इंटरव्यू के अंदर मिनिमम इतना स्कोर होना चाहिए, मतलब बेसिकली फिर आगे इंटरव्यू आपका क्वालिफाइंग हो जाएगा कि आपको इंटरव्यू तो क्वालिफाई करना ही है, ठीक है। उसके बाद फिर आपकी यहाँ पर जो मार्क्स बनेंगे इन दोनों को मिला करके कि 80% आपका गेट स्कोर एंड 20% आपका इंटरव्यू स्कोर, फिर आपका नेट रिजल्ट आएगा, ठीक है, और फिर आपका यहाँ पर जॉब लग रही होगी। तो आई होप कि ये जो चीज़ है आपको यहाँ पर सबको समझ में आ गई होगी कि क्या यहाँ पर सिलेक्शन क्राइटेरिया रहने वाला है। तो गाइस अगर आप इंटरेस्टेड हो DRDO में जॉब करने के लिए, जो कि one of the best job आपके लिए यहाँ पर रह सकती है अगर आप फिजिक्स डोमेन से हो तो, तो उस केस में गाइस आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। जो लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने की वो 31 ऑफ अगस्त है। डिस्क्रिप्शन में गाइस आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, अगर आपको पीडीएफ चाहिए आप इसको कंप्लीटली रीड कर सकते हो सारी डिटेल्स आने के लिए। मैंने जैसे वीडियो इसलिए बनाई ताकि आपको इस के बारे में पता चल सके, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां पर मैं इस पीडीएफ को अपलोड कर दूंगा एंड वहां से आप इस चीज को देख सकते हो। तो मिलते हैं गाइस हम किसी और वीडियो में, एंड प्रिपरेशन करो यार, डेफिनेटली बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर, एंड टिल then bye.